आज की रेसिपी जो है राइस कोकोनट केक है। इसमें ना तो तेल की ज़रूरत पड़ेगी, ना घी, ना बटर। बहुत ही हेल्दी बनता है ये और बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। बनाने में भी बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगी और कम सामान में ये केक बनकर तैयार हो जाएगा। एकदम फूला फूला सॉफ्ट एकदम जालीदार बनता है और हेल्दी भी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में एक कप भर के चावल के आटा ले लेंगे। चावल के आटा मार्केट में इजीली मिल जाता है। अगर आपको न मिले तो चावल को धोकर धूप में एक घंटा सुखा लें। जब थोड़ा सूख जाए पानी तो मिक्सी में पीस कर छान कर इस्तेमाल कर सकते हैं। महीन रहता है तो अच्छा रिजल्ट आता है। और आधा कप मैं दही ले ली हूँ, ताज़ा दही इस्तेमाल करें। इसे वज़न करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। आप अपने घर के कोई कटोरी ले लें, उसी कटोरी से चावल का आटा, उसी कटोरी से दही और उसी से पानी इस्तेमाल कर लें। आपकी ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और जिस कप में मैं दही ली थी उसी कप में आधा कप पानी ली हूँ। इसमें एक कप पानी लगेगा। अभी मैं आधा कप पानी डाली हूँ। पहले अच्छे तरीके से मिलाकर इसमें चीनी डालेंगे, तब थोड़ा और पतला हो जाएगा। उसके बाद मैं थोड़ा पानी और डालूँगी। तो ये देखिए अभी काफ़ी गाढ़ा है। अच्छे तरीके से फेंटें इसे, एकदम बढ़िया हल्का हो जाए फेंटने से। अब मैं आधा कप चीनी ले ली हूँ। नॉर्मल चीनी है, मैं इसे घर पर ही पीस ली हूँ। ये एक कप है जो बड़ा है और साइड में जो रखी हूँ आधा कप है। तो एक कप चावल के आटा, आधा कप दही और आधा कप पिसी हुई चीनी, एक कप पानी, इतना सामान इसमें लगता है। बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर दही आपका पतला रहेगा तो पानी थोड़ा कम लगेगा। दही भी गाढ़ा पतला होता है। तो ये देखिए अच्छे तरीके से मैं मिला ली हूँ। अब इसमें मैं आधा कप सूखे नारियल का बुरादा डाल दी हूँ। आप चाहें तो ताज़ा नारियल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो ताज़ा नारियल आता है पानी वाला ना, उसको ले सकते हैं। चाहे ग्रेट करके डाल दें या छोटा-छोटा टुकड़ा करके मिक्सी में पीस कर डाल दें या सूखा वाला ग्रेट करके डाल दें, जो समय से उपलब्ध हो वही ले लें। तो सब कुछ मिला दी हूँ इसमें और एक चौथाई चम्मच छोटी इलायची का पाउडर डाल दी हूँ, अच्छा टेस्ट आता है। यदि आपको ना पसंद हो तो ना डालें। थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, इसमें मैं आधा कप पानी और इस्तेमाल करूँगी। एक दो चम्मच कम लगेगा, पूरा पानी इसमें एक कप लगेगा, दो चम्मच बच जाएगा। वैसे पूरा कप डाल देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह का बैटर होना चाहिए कि आप चम्मच से गिराएं तो इसी घोल में मिक्स हो जाए, अलग ना लगे। गाढ़ा रहता है तो अलग हो जाता है। ये देखिए इतना पानी बचा है एक कप में, लगभग दो चम्मच पानी। अगर आपका दही पतला रहेगा तो पानी और बच जाएगा, गाढ़ा दही रहेगा तो इतना ही पानी लगेगा। तो मैं छोटी-छोटी कटोरी ले ली हूँ, आज छोटी-छोटी कटोरियों में बनाऊंगी। आप चाहें तो केक टिन में बना लें या थाली में बना लें। ये बड़ी कटोरी जो है ना, इसमें हम बेक करेंगे और इसे स्टीम कर लेंगे।
तो पहले कटोरियों में तेल लगा लेंगे, सभी कटोरियों में लगा लेंगे ताकि आसानी से ये केक छोड़ दे। आज जो केक मैं बना रही हूँ ना, इसमें ना तो बटर, ना तेल, ना घी, कुछ नहीं इस्तेमाल करूँगी, तब भी बहुत अच्छा केक बनेगा, हेल्दी बनेगा। जब सारी तैयारियाँ कर लेना तब एक नॉर्मल चम्मच लें जो डेली खाना खाने में इस्तेमाल करते हैं, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और बेकिंग पाउडर का आधा बेकिंग सोडा डाल दें। इसे लगभग तीन पिंच डाल रही हूँ मैं, ज़्यादा ना डालें नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और एक चम्मच इसमें मैं पानी डाल दी हूँ ताकि अच्छे तरीके से फैल जाए। अब हल्के हाथ से इसे मिला लेंगे, एक ही डायरेक्शन में मिलाएं, इधर उधर नहीं घुमाना है। मिलाने के बाद कटोरियों में दो दो चम्मच हम भर देंगे, बड़ा चम्मच है ये, लगभग आधी कटोरी भरें। जिस बर्तन में आप बनाएं ना आधा डालें, क्योंकि ये फूलेगा, फूलने से कटोरी भर जाएगी। ज़्यादा भर देंगे तो बैटर बाहर निकल जाएगा जब फूलेगा तो। वैसे मैं गैस पे पानी चढ़ा दी हूँ, पैन में पानी गर्म हो रहा है। तो कटोरियों में बैटर भर ली हूँ, जो बैटर बचा हुआ है दूसरी कटोरी में भरूँगी, उसे हम बेक कर लेंगे। और जो ये कटोरी है चारों, इसे स्टीम कर लेंगे। इसके ऊपर कटा हुआ बादाम और पिस्ता लगा दे रही हूँ, आपको जो पसंद हो, काजू पसंद हो तो काजू भी लगा सकते हैं। तो पिस्ता भी लगा दे रहा हूँ ऊपर से, अच्छा लुक भी आ जाता है और हेल्दी भी हो जाता है, बच्चे और पसंद करेंगे। तो चलती हूँ गैस की तरफ। जब पानी में उबाल आ जाए तब कटोरियाँ लगा दें। पानी में हमारे उबाल आ गया है, मैं पहले रख दी थी। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे ताकि हाथ में ज़्यादा हीट ना लगे। कटोरियाँ लगाकर इसे हम ढक देंगे। उसके बाद गैस फिर मीडियम कर देंगे। ज़्यादा हाई फ्लेम पर और लो पर नहीं रखेंगे, मीडियम रखेंगे। लगभग 20 मिनट के लिए हम कवर कर देंगे इसे। 20 मिनट में बहुत अच्छे तरीके से ये फूल जाता है, एकदम कुक हो जाता है ये केक, कच्चा नहीं रहता है। देखें कितना अच्छे से फूल गया है, काफ़ी कटोरियाँ भर गई हैं। मैं खोल कर अभी आपको दिखा रही हूँ कितना बढ़िया से फूला फूला केक बना हुआ है। आप चाकू लें या चम्मच कुछ भी लें, इसमें थोड़ा सा टच करके देखें, बैटर नहीं लगे, एकदम सूखा रहे तो समझ लो कि हमारा केक पक चुका है। 20 से 22 मिनट लगता है, अच्छे तरीके से कुक होकर तैयार हो जाता है। गैस बंद करने के बाद 2-3 मिनट रुक जाएं, उसके बाद निकाल लें ताकि हाथ जले ना। और मैं दो कटोरी में और रखी हूँ, उसे बेक कर ली हूँ। ये देखिए मैं रखी हूँ कढ़ाई में। लगभग 20 मिनट इसे भी पकने में लगा, इतने में बेक होकर तैयार हो जाता है। अच्छे तरीके से फूल भी गया है।
और गैस बंद कर देंगे, थोड़ा ठंडा हो जाए और ये भी ठंडा हो जाए उसे भी निकाल ले रहे हैं, साथ में दोनों ठंडा हो जाएगा। दो चार मिनट आगे पीछे मैं रखी थी अलग कढ़ाई में, अब निकाल ले रही हूँ। बहुत गर्म है, किसी कपड़े से निकालें, चाकू डाल दें या कैसे भी आप चेक कर सकते हैं। बैटर न लगे तो समझ लो ये पक चुका है, निकाल लें। और खाने में जो बेक करते हैं वही अच्छा लगता है, लेकिन स्टीम करते हैं ज़्यादा हेल्दी होता है। जैसे भी बना लें, जैसे आपको पसंद हो। ये देखिए कढ़ाई में मैं नमक डाली हूँ। ये नमक का कलर इसलिए ऐसे लग रहा है, कई बार मैं इसे इस्तेमाल करी हूँ केक वगैरह बनाने में। इसमें मैं एक स्टैंड रखी हूँ, उसके ऊपर एक प्लेट रख दी थी, तब मैं कटोरी रख दी थी। अच्छे तरीके से ये बेक होकर तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे और ठंडा हो गया है, निकाल लेंगे। जब ठंडा हो जाता है तो कटोरी से बहुत आसानी से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। चाहे तो आप हाथ से छुड़ा लें, और जब बेक करते हैं ना तो साइड भी छोड़ देता है, पक जाता है अच्छे तरीके से तो साइड में छोड़ देता है। ये देखिए ऐसे आप करेंगे ना तब भी निकल जाता है इस तरीके से। चाहे तो चाकू से ऐसे निकाल लें, कोई दिक्कत नहीं होती है। थोड़ा सा तेल लगा लें और ठंडा होने के बाद निकालेंगे तो बहुत आसानी से केक कटोरी से निकल जाएगा। एकदम फूला फूला सॉफ्ट केक बनकर तैयार हो गया है। और जो स्टीम करी हूँ इसे भी निकाल कर मैं आपको दिखा दे रही हूँ। खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, एकदम हल्का फुल्का रुई की तरह होता है। बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। एक बार आप बना कर देखेंगे तभी आपको यकीन होगा। ये देखिए मैं इसे भी निकाल ले रही हूँ। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक भी कर दीजिएगा, यदि न पसंद आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा, लेकिन बताएं ज़रूर कि इस वीडियो में आपको क्या नहीं अच्छा लगा, क्यों डिसलाइक किए, ताकि मैं अगली वीडियो में सुधार करने की पूरी कोशिश करूं। और बहुत अच्छे तरीके से मैं समझाती हूँ ताकि आपकी रेसिपी ख़राब ना हो, हमारी बताई हुई कोई भी रेसिपी हो। ये देखिए कितना बढ़िया फूला है ये केक। राइस कोकोनट केक बहुत ही हेल्दी होता है, टेस्टी होता है, क्योंकि इसमें तेल और घी का इस्तेमाल नहीं हुआ है। बिल्कुल सॉफ्ट होता है, एकदम रुई की तरह हल्का फुल्का होता है। आप बनाकर देखें। गर्मियों में तेल घी वैसे भी नहीं अच्छा लगता है। ब्राउन भी हो गया है अच्छे तरीके से। जैसे आपको अच्छा लगे उस तरीके से बना सकते हैं। ये भी फूला है, दोनों फूलने में कोई दिक्कत नहीं है। हल्का सा कलर चेंज है। जो बेक करते हैं उसे बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं, ये ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। देखिए कितना जालीदार बना हुआ है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपके घर में सभी पसंद करेंगे। और बनाना बिल्कुल आसान है। मैं काट के दिखा रही हूँ इसे। जो लोग तेल घी से परहेज करते हैं उनके लिए अच्छा है ये।
गर्मी में तेल घी खाना कोई नहीं पसंद करता है, सब गर्मी से परेशान रहते हैं, इसलिए सादा खाना ज़्यादा सब पसंद करते हैं और आसानी से हजम भी हो जाता है, कोई दिक्कत भी नहीं होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपका ये केक कैसे बना अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, भूलें ना। ऐसे बहुत सारी अच्छी अच्छी रेसिपी आपको चैनल पर मिल जाएंगी, आप ज़रूर ट्राई करें। तो ये केक बनकर तैयार हो गया है। तो मिलती हूँ ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ।